ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
तकरीबन दो महीने के लॉकडाउन के बाद लोगों को राहत मिली है। यह बहुत बड़ा दिन है आज का। लोग तकरीबन सड़कों पर निकल आए हैं, वो अपना बाज़ार भी ले रहे हैं, सौदा भी कर रहे हैं और कई सारे दुकानात बाज़ार शुरू हैं, लेकिन जो कतारें जो दूर दूर तक लंबी लंबी कतारें जो नज़र आ रही हैं वो शराब की दुकान के सामने हैं। लिहाजा किस कदर लोगों के अंदर ये जो एक तरह की आप प्यास कह सकते हैं कि वो अपनी प्यास बुझाने के लिए यहाँ पर खड़े हैं। लेकिन ये भी देखा जा रहा है कि तकरीबन बाज़ार शुरू है और लोगों के अंदर एक तरह का इत्मीनान की सांस ली जा रही है, खुशी का माहौल है कि किसी तरह से जो है ये बाज़ार शुरू हो चुका है और एक बार जो है लॉकडाउन के उस कैद से लोग बाहर आ चुके हैं और आज़ादी को महसूस कर रहे हैं। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। आज बेलगाम शहर में छूट दी गई तो लोगों ने राहत की सांस ली। तकरीबन चालीस दिन से ज़ायद घरों में बैठे लोगों ने सड़कों पर घूमने का मज़ा भी लिया। पर एक बड़ी अफसोसनाक तस्वीर नज़र आई और वो है लोगों की शराब की दुकानों के सामने भीड़। एक तरह से शराब की बोतल को हासिल करने की जद्दोजहद में हर कोई था। कह सकते हैं बेलगाम से पहले देहली की तस्वीर इसलिए दिखाना मुनासिब समझूंगा कि देहली मरकज़ को किस तरह निशाना बना गया था, पर शायद शराबियों को कोरोना ही छू नहीं सकता। किसी तरह की सोसिअल डिस्टेंसिंग की कोई परवाह नहीं थी। ऐसा लग रहा था कि मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारा में ही कोरोना वायरस पकड़ लेगा, शराब की दुकानों पर कोई वायरस नहीं आ सकता। शराब की बोतल हासिल करने वालों के चेहरे पर जंग फतह करने की खुशी भी देखी जा रही थी। शायद इस पर कोई डिबेट महीनों या नहीं चलेगी क्योंकि इसमें तबलीगी नहीं है। खैर कोई बात नहीं, हुकूमत ने शराब की दुकानों को इसलिए भी खोला होगा क्योंकि हुकूमत को तो इससे टैक्स का रुपया हासिल होता है, इबादतों से क्या हासिल होगा। अब कहाँ किसी को दुआओं की ज़रूरत है, पैसे मिल गए यही काफ़ी है। पर मैं उन लोगों से सवाल पूछना चाहता हूँ कि जब मासूम बच्चे दूध के लिए पैसे नहीं होते घरों में, राशन ना मिलने पर सवाल पूछने वाले शराब की बोतल ख़रीदने के लिए दो दो हज़ार की नोटें तो निकाल रहे हैं। जब पूरा मुल्क कोरोना महामारी से परेशान है, देश में जहां पिछले कई दिनों से एक ही समाज से कोरोना फैलने की बात कही जा रही थी, पर अब मीडिया को गुस्सा क्यों नहीं आ रहा?
क्यों टीवी डिबेट नहीं हो रहे? क्या अब कोरोना नहीं फैलेगा? क्या वाकई शराब इतनी ज़रूरी थी जो सबसे पहले खुली करने का फ़ैसला हुकूमत की जानिब से लिया गया? क्या कोरोना महामारी अब नहीं फैलने वाली? सैकड़ों सवाल इस भीड़ को देखकर सामने आने लगे हैं। हज़ारों करोड़ों के पैकेजेस का ऐलान तो हुकूमत की जानिब से किया गया, पर क्या आखिरी शख्स तक वो राशन पहुंचा या हमेशा की तरह सिर्फ आशीर्वाद था या ऊपर के साहब लोगों ने नीचे पहुंचने ही नहीं दिया? आज की तस्वीर शर्मनाक थी। कई जगह पर शराब में धुत होकर शराबी सड़कों पर लेटे नजर आ रहे थे। मेरा तो कहना यह है कि जिन लोगों ने भी कोरोना महामारी से लड़ने में अपनी दिन रात एक कर दी, उनकी मेहनत का गोया आज मजाक उड़ाया गया। डॉक्टर्स, नर्सेज, पुलिस इंतज़ामिया ने दिन रात मेहनत कर जो बीमारी से सभी को बचाने की कोशिश की थी, ऐसा लगा कि इस पर पानी फेर दिया गया। धर्मशाला को बंद रखकर मधुशाला को शुरू कर दिया गया। अवाम ने जो मुजाहरा किया, इससे ऐसा लगता है कि शायद हम कोरोना की जंग जीत नहीं पाएंगे। भले ही हम अपनी नाकामी का ठीकरा किसी और के सर पर फोड़ ले, पर सच्चाई यही है कि कोरोना से जंग शराब पीकर तो नहीं लड़ी जा सकती। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।